दोस्तों भगवान विश्णु ने काल के हर चक्र में पृत्वी पर दस अवतार लिये हैं पर क्या आपने कभी सोचा है कि इन दसों अवतारों में से हम सबसे ज़्यादा श्रीराम जी और श्रीक्रिश जी की पूजा क्यों करते हैं दोस्तों हर अवतार में कुछ कलाओं होती हैं कलाओं का अर्थ आप गुणों से लीजिए और ये कलाओं 16 प्रकार की होती हैं अब विश्णु जी युग परिस्थिती और उदेश के अंसार जितनी कलाओं के आवशकता होती है उतनी कलाओं के साथ अवतरित होते हैं जैसे त्रेताय युग में धर्म तीन गुना और अधर्म एक गुना था, भगवान का उद्दे से संसार को राचसों और रामण से मुक्त कराना था, और रामण को वर्दान था कि उसे कोई देवता नहीं मार सकता, इसलिए विश्णु जी को रामण का वद करने के लिए श्रीक्रिष्न का अवतार लेना पड़ा था, 12 कलाओं वाले मानव रूपी श्रीराम जी को जहां मर्यादा के अंदर रहकर काम करना था, वहीं श्रीक्रिष्जी को मर्यादा के परे चतुराई और राजनीती से भी काम करना था, इसलिए उनमें चार कलाईं ज्यादा थी, स सबसे ज़्यादा कलाओं वाले होने के कारण ये दो अबतार सबसे ज़्यादा पोजिनी है